नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel coaching home with Misha में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ hindi के कुछ टॉपिक्स जो कि आपकी hppolice के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, hindi आपको जो है सोलह नंबर की आने वाली है और किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं ये मैं आज आपको बताऊँगी और चैप्टर वाइज हम ये hindi यहाँ पर करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं इसमें आपके कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं। सबसे पहले है भाषा, ठीक है। भाषा, भाषा से आपके कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं, जैसे कि भारत में सबसे बड़ा भाषा परिवार कौन सा है, या भाषा के कितने रूप है, जैसे कि आपको पता ही है मौखिक और लिखित, या किसी की कोई लिपि पूछ ली जाती है, या भाषा जो है कौन सी अनुसूची में है, ठीक है। इसके आपके क्वेश्चंस बनते हैं, वो हम आज करेंगे। नेक्स्ट है उच्चारण स्थान तालिका। देखिए उच्चारण स्थान तालिका आपने सुना है, कंठ, तालु, मूर्धा, ठीक है। जैसे क का उच्चारण स्थान पूछ लिया जाएगा आपका, छ का पूछ लिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है वर्ण। वर्ण में आपका आ जाएगा स्वर और व्यंजन, ठीक है। स्वर ग्यारह, व्यंजन तैंतीस, टोटल वर्ण कितने हुए चौंतालीस, ठीक है। ये सब इसमें आता है। या स्वर के कितने भेद हैं, व्यंजन के कितने भेद, सब कुछ इसमें टॉपिक जो आपका क्लियर हो जाएगा। और इसी में आपके घोष और अघोष भी आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है संज्ञा। संज्ञा और उसके भेद आ जाएँगे यहाँ, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, काल, वाच्य। देखिए इनमें क्वेश्चन कैसे पूछ लिए जाते हैं कि आपको कोई वाक्य दे दिया जाएगा और उसमें एक वर्ड को अंडरलाइन करके पूछा जाएगा, बताइए क्या ये संज्ञा है, क्या ये सर्वनाम है, ठीक है, या ये विशेषण है, या अन्य कुछ भी आपसे पूछा जाता है, ये क्रिया है या क्रिया विशेषण है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपसे यहाँ पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है शब्द। शब्द आपने सुना है तत्सम तद्भव देशज आगत, ठीक है, ये आते हैं इसमें तत्सम तद्भव देशज, रूढ़, यौगिक, योगरूढ़, सारे शब्द हम इसमें पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कारक। कारक कितने होते हैं, ठीक है, और कितने होते हैं, कारक होते हैं आठ। और कैसे पूछा जाता है ये भी किसी वर्ड को अंडरलाइन करके पूछा जाता है कि बताइए कौन सा कारक है। नेक्स्ट है क्रिया, आपने सुनी है अकर्मक क्रिया, सकर्मक, द्विकर्मक, प्रेरणार्थक क्रिया, ठीक है। जैसे कि पक्षी उड़ते हैं या पक्षी आसमान में उड़ते हैं, इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है अकर्मक और सकर्मक का, ये हम इसमें पढ़ेंगे। नेक्स्ट है समास, फिर संधि विच्छेद। देखिए संधि आपको पूरी भी दी जाती है कई बारी, और कई बार उसको विच्छेद करके दिया जाता है, या आपको बनानी होती है कि कैसे बनेगी, ठीक है। ये आपको सब यहाँ करवाया जाएगा। शुद्ध अशुद्ध, फिर है पर्यायवाची, विलोम शब्द, लिंग यानी पुल्लिंग स्त्रीलिंग जो होता है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, और लास्ट में है अलंकार, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले जो आज हम पढ़ेंगे वो है भाषा। भाषा के जो जो क्वेश्चन आपको बन सकते हैं वो मैं बताऊंगी। देखिए भाषा के कितने रूप होते हैं? तो भाषा के दो रूप होते हैं। कौन कौन से? मौखिक और लिखित। भाषा का मूल रूप है मौखिक। फिर है सबसे बड़ा भाषा परिवार कौन सा है? तो सबसे बड़ा भाषा परिवार है भारोपीय परिवार। ठीक है, सबसे बड़ा भाषा परिवार है भारोपीय परिवार। भारत में, वैसे भारत में चार भाषा परिवार है। ठीक है, भारत में चार भाषा परिवार है। कौन कौन से? सबसे बड़ा है भारोपीय, ऑस्ट्रिक, द्रविड़, आर्य भाषा परिवार। ठीक है, फिर है भारतीय आर्य भाषा परिवार की मूल भाषा संस्कृत है। ठीक है, जो कि मैंने आर्य भाषा परिवार अभी आपको बताया, उसकी मूल भाषा है संस्कृत। फिर है hindi शब्द कौन सी भाषा का है? तो hindi शब्द जो है आपका फारसी का है, ना कि hindi का। याद रखिएगा, hindi शब्द फारसी का है, न कि hindi का। फिर है hindi की आदि जननी, तो देखिए hindi की आदि जननी है संस्कृत, hindi की आदि जननी है संस्कृत। फिर है hindi को भारत की राजभाषा, देखिए क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है या hindi दिवस आपसे पूछ लिया जाता है, कब सेलिब्रेट किया जाता है, कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौदह सितंबर। इसकी पूरी डेट क्या है, कब इसको जो है राजभाषा घोषित किया गया? hindi को भारत की राजभाषा चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को घोषित किया गया और इसे राजभाषा बनने का गौरव छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को प्राप्त हुआ। ठीक है, नेक्स्ट अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस यानी आर्टिकल 343 में hindi को राजभाषा पद से सुशोभित किया गया है। कौन से अनुच्छेद में? 343 में। नेक्स्ट है hindi में पांच उपभाषा और सतारह बोलियां हैं। hindi में पांच उपभाषा और सतारह बोलियां हैं। भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं? देखिए भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं। हरियाणा की राजभाषा है hindi. पंजाबी की लिपि कौन सी है? गुरुमुखी hindi. और संस्कृत की लिपि है देवनागरी, इम्पॉर्टेंट। ठीक है, ये आपसे बहुत बार पूछ लिए जाते हैं। उर्दू की लिपि है फारसी और अंग्रेजी की लिपि है रोमन। ठीक है, तो यही आपके कुछ क्वेश्चन थे जो भाषा से इम्पोर्टेंट बन जाते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा उच्चारण स्थान तालिका। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिए। धन्यवाद।